मानन सागर के रामायर पर अधारित एक कल्या जारी सीरियल बनाया जिससे दर्शकों से बे सुमार प्यार मिला असी के दर्शक में भी दूर दर्शन पर शारित होने वाले सो के परती दर्शकों में अलग ही दिवानगी हुआ करती थी इसके बाद कोविड महामारी के दस्तक के बाद लगे लॉकडाउन के दोराद इसे आज शाम साड़े साथ बजे से शे मारू टीवी पर देखा जा सकता है इसे लेकर हाल ही में रामायर में राम का रोल अदा करने वाले एक्टर अरुन गोविल ने परतिक्रिया दी है रामानन सागर के शो में रामायर के राम और एक्टर अरुन गोविल ने हाल ही में न्यूज अजेंसी से बात चीत करते हुए कहा कि लोग इसे देखेंगे और प्यार करेंगे उन्होंने हर किसी को ये शो देखने का सुजाओ दिया है साथ ही उन्होंने रामायर को जिन्दगी के लिए एक संस्ता बताया है एक्टर से जब पूछा गया कि रामायर आ रही है आप लोगों से क्या कहना चाहते हैं इस पर अरुन गोविल ने कहा कि फिर से देखेंगे लोग फिर से प्यार करेंगे रामायन हमारी जिन्दगी के लिए बेहत अरत्मक चीज है मैं तो ये कहता हूँ कि जिन्हों ने अब तक भी नहीं देखा वे भी देखे बहुत अच्छा होगा एक्टर ने आगे कहा रामायन अपने आप में एक ऐसा संस्ता है जो हमें जिन्दगी जीना सिखाता है हम उसे सिरिफ मनुरंजन की दिर्ष्टी से ना देखे जो उसे कहा गया है जो बताया गया है अगर हम उसे अपने जीवन में उतार लेंगे तो हमारी जिन्दगी बहुत सुक सान्ती और आनन से भरपूर होगी बता दे की रामायड शो मूल रूप से 25 जनवरी 1987 से 31 जुलाई 1988 तक परशारित किया गया था और इसे दर्शकों का बड़े पैमाने पर प्यार मिला था इसमें अरुन गोविल को राम दीपिका चिकलिया को सीता और सुनील लहरी को लक्षमन के रूप में दिखाया गया था वहीं दिगत अक्टर दारा सिंग ने इसमें हनुमान का किरदार निभाया था और अरविंद त्रिवेदी रामन के रोल में नजर आये थे रामायर शोट की टीवी पर वापसी की घोशना ऐसे समय पर हुई जब सोशल मीडिया पर इसकी तुलना ओम रावत की हाल ही में रिलीज हुई पैन इंडिया फिलम आधी पुरुस से की जा रही थी बता दे की ओम रावत की निर्देशन में बनी फिलम और प्रभास किर्थी सेन अभी नेतरी फिलम आधी पुरुस को अपने डायलोग्स और दर्शियों के चलते खुब अलोचनाओं का सामना करना पड़ा मानन सागर के रामायर पर अधारित एक कल्या जारी सीरियल बनाया जिससे दर्शकों से बे सुमार प्यार मिला असी के दर्शक में भी दूर दर्शन पर शारित होने वाले सो के परती दर्शकों में अलग ही दिवानगी हुआ करती थी इसके बाद कोविड महामारी की दस्तक के बाद लगे लॉकडाउन के दोराद इसे आज शाम साड़े साथ बजे से शे मारू टीवी पर देखा जा सकता है इसे लेकर हाल ही में रामायर में राम का रोल अदा करने वाले एक्टर अरुन गोविल ने परतिक्रिया दी है रामानन सागर के शो में रामायर के राम और एक्टर अरुन गोविल ने हाल ही में न्यूज अजेंसी से बात चीत करते हुए कहा कि लोग इसे देखेंगे और प्यार करेंगे उन्होंने हर किसी को ये शो देखने का सुजाओ दिया है साथ ही उन्होंने रामायर को जिन्दगी के लिए एक सलस्ता बताया है एक्टर से जब पूछा गया कि रामायर आ रही है आप लोगों से क्या कहना चाहते हैं इस पर अरुन गोविल ने कहा कि फिर से देखेंगे लोग फिर से प्यार करेंगे रामायन हमारी जिन्दगी के लिए बेहत अरत्मक चीज है मैं तो ये कहता हूँ कि जिन्हों ने अब तक भी नहीं देखा वे भी देखे बहुत अच्छा होगा एक्टर ने आगे कहा रामायन अपने आप में एक ऐसा संस्ता है जो हमें जिन्दगी जीना सिखाता है हम उसे सिरिफ मनुरंजन की दिर्ष्टी से ना देखे जो उसे कहा गया है जो बताया गया है अगर हम उसे अपने जीवन में उतार लेंगे तो हमारी जिन्दगी बहुत सुक्सानती और आनन से भरपूर होगी बता दे की रामायड शो मूल रूप से 25 जनवरी 1987 से 31 जुलाई 1988 तक परशारित किया गया था और इसे दर्शकों का बड़े पैमाने पर प्यार मिला था इसमें अरुन गोविल को राम दीपिका चिकलिया को सीता और सुनील लहरी को लक्षमन के रूप में दिखाया गया था वहीं दिगत अक्टर दारा सिंग ने इसमें हनुमान का किरदार निभाया था और अर्विंद त्रिवेदी रामन के रोल में नजर आये थे रामायर शोट की टीवी पर वापसी की घोशना ऐसे समय पर हुई जब शोशल मीडिया पर इसकी तुलना ओम रावत की हाल ही में रिलीज हुई पैन इंडिया फिलम आधी पुरुस से की जा रही थी बता दे की ओम रावत की निर्देशन में बनी फिलम और प्रभास किर्ती सेन अभी नेतरी फिलम आधी पुरुस को अपने डायलोक्स और दर्शियों के चलते खुब अलोचनाओं का सामना करना पड़ा